हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई CSC परिवार दोस्तों अगर आप एक CSC वे लिए हैं और PMG दिफा का पंचालन करते हैं तो यह वीडियो आज आपके लिए बहुत ही खाफ होने वाली क्योंकि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं को एक एक सब्ट्राइब करें सब्सक्राइब कर एक जिफा का एक अपडेट है कि जो हमारे सटूडेंट से ही कर पाएगा यह नहीं कर पाएगा आपね कि नहीं कर पाएंगे यही अपडेट के बारे में यह व्यूटियो है तो अगर अभी तक आपने हमाई चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हमेशा मैं ऐसे ही लेटेफ नालेज लाता रहता हूं और मैं इस यहां में आपको टेलीग्राम लि करेंगे कि यह जो इस्टुडेंट है मालो कि आगर किसी वेली ने रजिस्टेफन कर दिया है और वो जैसे ही कोई दूफरा वेली या वही वेक्ति दुबारा से उसका रजिस्टेफन करेगा तो यही आता है कि आधार अल्लेडी एकजिफ्ट तो इसका मतलब आधार पहले स दिफा के पोटल में रन हो चुका है वो अब दुबारा से रजिस्टेफन नहीं होगा तो यह प्रोग्लम्स हमेशा आती रहती है वेलियों को प्रेश करनी पड़ती है तो इसका अपडेट आया है कि आगर इस्टुडेंट ने 31 जुलाई 2021 के पहले रजिस्टेफन करवाया वीसट्डेंट नहीं दिया रूए है तो इसका जो रजिस्टेफन हो तुइब रजिस्टेफनस करपता है हलाकि उस रजिफ्टेफन जो हो चुका है उसको दौफरा वेली नहीं कर पाएगा मतलब जिफ ग्राम पंचायत से और जिफ आईडी से उसने रजिफ्टेफन किया था पहले उसी आईडी में दोबारा से उसको रजिफ्टेफन करवाना पड़ेगा जैसे मेरे कोई व्यक्ति है मनोज नाम का मैंने उसका रजिफ्टेफन कर दिया है और वह रजिफ्टेफन एक्टिफ जुलाई 2021 के पहले कर था तो वह डिफेवल हो गया होगा मैंने एक जाम नहीं लिया है जब मैं उसका दोबारा से करूंगा तो उसकी आईडी से करूंगा तो यही अपडेट था तो दोबारा से अगर डिफेवल हुआ है तो आप जो भी स्टुडेंट है वह दोबारा से उसकी आईडी में अपलाई करके अपना एक्जाम दे सकते हैं और बहुत पर हमारे जो वेली हैं वह अब नया टार्गेट उनको मिल गया हुआ है सब जितने यह बड़िवल हुए। उनकी जिछा पर आपको नया टार्गेट मिल गया है तो अभी वहल्य अपना जा करके टार्गेट को को बूरा करें और पेमेत मारा पर थीक है पेमेंट मरता नहीं है आजाता है तो दोफ्तों बश्यानल को लाता रहूँगा हमेशा तो दोफ्तों अगर आप मुझे परपोर्ट करना चाहते तो मेरे चनल को लाइक एंड फियर जोड़ करें तो थैंकिए फर वाचिंग मा यूटीब चैनल